Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Shaila Khan को उनके सामने होंगी भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी, और आप देखेंगे इन दोनों के बीच में होगी एक जबरदस्त डिबेट। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
भी सुनना चाहेगी। देखिए, कश्मीरी जो भारत का एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है जम्मू एंड कश्मीर को लेके कि कश्मीरी खुद को इंडियंस मानते हैं, ठीक है। ये काफी टाइम से आर्टिकल तीन सौ सत्तर के बाद भी और कश्मीरी खुद को इंडियंस मानते हैं। अब जो इंडियंस और कश्मीरी इंडियंस के बीच जो आइडियोलॉजी का फर्क है वो यहीं से पता चलता है कि लड़कियां, बच्चे, बूढ़े, मर्द, औरतें, ये कोई सियासी पार्टी के लोग आज रोड पे नहीं है, ये आम सिविलियंस आए हैं, हर एज से ताल्लुक रखने वाले आए हैं। नसरुल्लाह के मैं क्लिप भी चलाऊंगी, लोग देखें कितना ज्यादा क्राउड इस टाइम जो है जम्मू एंड कश्मीर के रोड्स के ऊपर है और उन, इस इस पॉइंट पे वो पाकिस्तान के साथ स्टैंड कर रहे हैं। जैसे पाकिस्तान ने बोला, पाकिस्तानी मीडिया ने बोला, मैं फिर बता रही हूँ, पाकिस्तानी मीडिया में खबर चली कि नसरुल्लाह शहीद हो गए हैं और हम जो है नसरुल्लाह की शहादत पर अफसोस कर रहे हैं। Same statement Jammu and Kashmir से आ जाती है कि हम नसरुल्लाह की शहादत पे अफसोस करते हैं और कितने नसरुल्लाह इसराइल आप मारोगे, कश्मीर के हर घर से जो है नसरुल्लाह निकलेगा और मोदी साहब जो है इसराइल को रोके कि वो इस्लामिक लीडर्स को किलिंग को बंद करे। दूसरी जानिब इंडिया की जो सेकुलर स्टेट्स के जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि अच्छी बात है, ये सब मारे जाएं, बहुत अच्छा हुआ, अब खयामीनी को भी निपटा दिया जाए। ये एक चल क्या रहा है, मतलब ऐसे लग रहा है कि एक ही कंट्रीज में दो नजरियात जो है आपस में टकराते हुए नजर आ रहे हैं।
नहीं देखिए, कश्मीर में अब्दुल्ला परिवार और मुफ्ती परिवार ने तो बुरहान वानी को भी शहादत का दर्जा दे दिया था।
हम्म
हमारे भारत के रजाकार फौज के आखिरी सिपह सालार जो असदुद्दीन ओवैसी हैं, उन्होंने उन्होंने तो अफजल गुरु को भी शहादत का दर्जा दे दिया था।
हम्म
सारे आतंकियों को ये लोग शहादत का दर्जा दे देते हैं, तो अपने मन की शांति के लिए अगर देते हैं तो देते हैं, लेकिन हमारी न्यायपालिका, हमारे देश की सर्वोच्च न्यायपालिका उनको अपने स्टैंप के साथ कहती है कि ये आतंकवादी है और फांसी की सजा सुनाई जाती है, चाहे वो याकूब मेमन हो, चाहे वो बुरहान वानी हो, चाहे वो अफजल गुरु हो, चाहे वो कोई भी आतंकवादी हो।
हम्म
तो हम हम किसी की जुबान को कंट्रोल नहीं करेंगे, क्योंकि we are not like Pakistani.
हम्म
हमारा देश डेमोक्रेटिक है, अपने अपने प्रदर्शन को, अपनी अपनी बातों को रखने का फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप अपनी अपनी बातें रखिए।
हम्म
और हम जैसे संवैधानिक मुसलमान जो जो इस्लाम को भी बहुत बारीकी से जानते हैं और संविधान को भी बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से और बारीकी से जानते हैं, हम फ्रीडम ऑफ स्पीच को किसी के भी नहीं रोक सकते हैं। अब आपने कहा कि ये जो कश्मीर में बच्चियां उतरी हैं, ये जो बच्चे उतरे हैं, तो ये किसी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग नहीं करते हैं, ये आपने कहा है।
हम्म हम्म।
अब आपको अब्दुल्ला परिवार ने अगर कोई इंफॉर्मेशन भेजा होगा तो अलग सी बात है भाई, आप इतना बाय हुक और क्रुक बोल रही हैं।
<laughs> नहीं नहीं, मेरे ताल्लुक नहीं है।
हाँ, तो इतना बाय हुक और क्रुक आप बोल रही हैं, लेकिन जब तीन सौ सत्तर हटने से पहले भी ये छोटे छोटे बच्चे हम टीवी न्यूज चैनल्स पर देखते थे कि स्टोन पेल्टिंग कर रहे हैं, पत्थरबाजी कर रहे हैं, मशाले जला रहे हैं, हैंडबिल छाप छाप करके गुस्ताखे रसूल का बांट रहे हैं, हिंदू हिंदुओं को the dog लिख करके ब्लैक पेन से लिख रहे हैं, ये बच्चे ही करते थे।
<laughs> हाँ। हम्म हम्म
तो बाद में पता चला कि ये लश्कर तैयबा और यासीन मलिक के ग्रुप से जुड़े हुए थे और अब जा करके आ, सारे भेद खुले हैं और ये बच्चों के अम्मा अब्बा खुद ही बता रहे हैं कि हमें ए, मतलब ए, एक मजबूर मजबूर किया जाता था कि अगर तुम नहीं इन्वॉल्व होगे इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट में तो हम समझ लेंगे कि या तो तुम मिलिट्री और डिफेंस से जुड़े हुए हो और या तो फिर तुम यहाँ के यहाँ के सरकार से या यहाँ के संविधान से तुम जुड़े हुए हैं, तो हम तुमको जीने नहीं देंगे। तो जिस मुसलमान घर में पांच भाई और तीन बहनें होती थी, उसमें से किसी एक को किसी एक को जिहादी ऑर्गेनाइजेशन में पार्टिसिपेट करना ही पड़ता था, करना ही पड़ता था, अदरवाइज उनके पूरी फैमिली को खत्म कर दिया जाता था।
हम्म।
तो आज तो
तो आप क्या कह रही हैं कि वो असर अभी तक मौजूद है?
बिल्कुल बिल्कुल, अब अब तो जम्मू कश्मीर से सब के सब निकल गए हैं इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट। कश्मीर से जितने भी आतंकवादी हैं वो वहां से हट करके जम्मू में जाकर के घुस करके बैठे हुए हैं, छुप करके छुप करके बैठे हुए हैं और कह रहे हैं कि एक बार अब्दुल्ला परिवार को जीतने दो, एक बार मुफ्ती परिवार को जीतने दो, फिर देखो हम क्या दिखाते हैं।
तो फिर जो आज रोड पे निकले आप उन्हें भी टेररिस्ट ही मानती हैं जो कि नसरुल्लाह के नारे लगा रहे हैं, Hizbullah की जे जयकार कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं घोषित कर रही हूँ, एकदम मैं ए, एकदम मैं आपके चैनल पर लाइव टेलीकास्ट में मैं घोषणा कर रही हूं कि ये जो लोग आज नसरुल्लाह और Hizbullah के लिए मातम का माहौल बनाए हैं कश्मीर में, ये पैसे लेकर के ग्रुप, ये पैसे लेकर के किसी ना किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से उतरे हैं रोड पर। नौ साल दस साल के बच्चे।
इतने लोगों को पैसे देना मुमकिन बात है?
अरे क्या बात कर रही हैं आप, एनवेलप में पैसे बांटे जाते थे, एनवेलप में स्टोन पेल्टिंग के लिए।
हम्म।
एक जमाना होता था कि कश्मीर की खाड़ियों में बैठ करके एनवेलप बनाया जाता था, एनवेलप बनाया जाता था कि एक एक हजार बच्चे यहाँ खड़े होंगे स्टोन पेल्टिंग के लिए, दस हजार के बच्चे वहां खड़े होंगे स्टोन पेल्टिंग के लिए, बीस हजार बच्चे वहां खड़े होंगे स्टोन पेल्टिंग के लिए, और और एनवेलप में उनको पैसे दिए जाते थे। क्या बात कर रही हैं आप?
तो कश्मीरियों का नसरुल्लाह से क्या लिंक है फिर?
ये तो ये तो देखिए, जहां जहां इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट होगा वहां वहां मुसलमानों का लिंक उससे होगा। वो कश्मीर हो चाहे वो हैदराबाद हो, चाहे वो कश्मीर हो चाहे वो हैदराबाद हो। क्यों फलस्तीन की हिमायत में क्या हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से प्रदर्शन नहीं निकला था, तेरा मेरा रिश्ता क्या ला इलाहा का?
अच्छा। हाँ।
क्या फलस्तीन और हमास की हिमायत में रजाकार फौज के आखिरी सिपा सलार असदुद्दीन ओवैसी ने फलस्तीन जिंदाबाद के जय जयकार लोकतंत्र के मंदिर में शपथ समारोह में नहीं लगाया?
हम्म हम्म
अब देखिए, मैं ओरिजिनल मुसलमान के बारे में आपको बताती हूँ जिनकी जिनको हर मुसलमान को फॉलो करना चाहिए।
हम्म हम्म
शैला, सबसे पहले तो मैं आपसे ये बताना चाहूंगी कि हमारे लिए हमारी जिंदगी का एक फोकस होता है कि हम मरने से पहले एक बार हज कर लें।
हम्म हम्म हम्म
हर मुसलमान हर मुसलमान मुझे लगता है शायद हाफिज सईद भी ये बात सोचता होगा कि हम मरने से पहले एक बार हज तो कर ले, है ना।
हम्म हम्म हम्म
उसामा बिन लादेन भी सोचा होगा कि मरने से पहले एक बार हज तो कर ले। हर मुसलमान यही सोचता है।
हाँ जी।
लेकिन अरब सेलिब्रेट कर रहा है नसरुल्लाह की के डेथ को, मिठाइयां बांट रहा है।
हम्म सच में?
मोहम्मद, मैंने मैंने आपको न्यूज भेजा है,
हम्म
मैंने आपको न्यूज पिक्चर के साथ भेजा है और आप दिखाइए, अरब सेलिब्रेट कर रहा है।
देखते हैं, ठीक है।
हाँ? और मोहम्मद बिन सलमान ने साफ लफ्जों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि जो भी नसरुल्लाह Hizbullah के साथ हुआ है, फलस्तीन जिंदाबाद और हमास जिंदाबाद के नारे यहाँ नहीं लगने चाहिए, कोड़े बरसाऊंगा सबके पिछाड़ पे, यहाँ नहीं लगने चाहिए।
हम्म हम्म
ये इबादत की जगह है, ये पाक मुकद्दस जगह है, यहाँ पर इबादत करने आते हो, यहाँ पर इबादत करो।
हम्म
ये मक्का मुअज़्ज़मा है, ये मदीना मुनव्वरा है, यहाँ पर फलस्तीन जिंदाबाद, यहाँ पर हमास जिंदाबाद, यहाँ पर नसरुल्लाह जिंदाबाद, यहाँ पर Hizbullah जिंदाबाद, यहाँ पर टेररिस्ट जिंदाबाद नहीं चलने देंगे, बिल्कुल नहीं चलने देंगे।
हम्म हम्म
मेरे मेरे देश में आकर के मेरे देश के हिसाब से रहो, मेरे देश में आकर के किसी और टेररिस्ट का जिंदाबाद अगर करोगे तो सीधा कोड़ा।
तो फिर आपके यहाँ क्यों नारा लगा? आपके यहाँ क्यों नारा लगा?
जी, हमारे यहाँ भी हम टाइट करेंगे, चिंता किस बात की है, डेमोक्रेटिक देश है।
अच्छा, एक बात है वैसे कि जितनी भी इस्लामिक कंट्रीज में देख लें, गल्फ कंट्रीज की बात करें, कहीं पे भी नसरुल्लाह को लेके इतना लाइमलाइट नहीं मिला, ना ही उन्होंने कोई प्रोटेस्ट रिकॉर्ड किया है इसराइल को लेके। पाकिस्तान के अंदर मीडिया तक बड़ा प्रोटेस्ट हुआ कि शहीद हो गए, शहीद हो गए नसरुल्लाह और बड़ा जुल्म हो गया। और इसराइल के लिए तो शहबाज शरीफ साहब भी आ, बोले कि भाई फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म हो रहा है, जो कि एक मुस्लिम कंट्री का स्टांस होता है। जैसे समटाइम भारत भी ये स्टांस लेता है जब हिंदू या माइनॉरिटीज पे अटैक होते हैं। जैसे बांग्लादेश को लेके मोदी साहब ने फर्स्ट टाइम ये मेंशन किया था मोहम्मद यूनुस को कि हिंदू कम्युनिटी की हिफाजत करना तुम्हारी जिम्मेदारी है। सो ये तो एक एक चीज है, लेकिन इस्लामिक वर्ल्ड नहीं बोल रहा, सेकुलर कंट्री बोल रही है। वाह।
हाँ, ये तो हमारे लिए भी दुर्भाग्य की बात है शैला, और आज मैं आपकी इस बात को अग्री करूंगी।
हाँ।
आज मैं आपकी, हमेशा हमारा आ, मतलब एक आर्ग्यूमेंट हो जाता है, पर आज मैं आपकी इस बात को अग्री करूंगी कि हमारा देश कुछ इतना ज्यादा डेमोक्रेटिक हो चुका है कि एक आतंकी जो स्टैम्प्ड आतंकी है, जिसके बारे में यू एन में चर्चा हो चुकी है, जिसके बारे में इंटरनेशनल कोर्ट में चर्चा हो चुकी है, जो बत्तीस सालों से एक टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन चला रहा है और जिसके टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के सेकंड चीफ कमांडो को नबील खाऊक को भी एलिमिनेट किया गया है।
हम्म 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 हम्म
और मेरे लिए ये बहुत ही नजर झुकाने की बात है कि कश्मीर में पूरी दुनिया में सत्तावन मुस्लिम मुल्कों में ये प्रोटेस्ट देखने को नहीं मिला, लेकिन मेरे भारत जो डेमोक्रेटिक देश है, जो सेक्युलर देश है, उसके सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर में देखने को मिला है।
नहीं नहीं मिला।
और कहीं ना कहीं अब्दुल्ला परिवार और मुफ्ती परिवार ने ड्यूरिंग इलेक्शन Hizbullah की मौत पर अपना पॉलिटिकल साजिश खेलने की कोशिश की है और मुसलमानों को आकर्षित करने की कोशिश की है कि देखो हम तुम्हारे टेररिस्ट के साथ हैं, तुम हमें ही वोट देना।
Thank you so much दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो और नाज़िया जी का ये जो स्टेटमेंट आज हमने रिकॉर्ड किया बहुत इंपॉर्टेंट था, ताकि क्योंकि मैं भी बहुत ज्यादा कंफ्यूज होगी कि जम्मू एंड कश्मीर से ये क्या चल चल रहा है, पूरी दुनिया में कहीं नहीं चला, लिबनान में चलता तो वो एक ज़ाहिर एक चीज समझ आती है क्योंकि उनके एक नेशनल हीरो थे, बत्तीस सालों से जो है नसरुल्लाह Hizbullah को जी लीड कर रहे थे और अंडरग्राउंड है, जमीन के अंदर जो है रहते थे और वहां पर इसराइल ने रॉकेट मारा और वो तस्वीरें भी हमने ऑडियंस को दिखाई हैं। बहुत अच्छा लगा नाज़िया जी, और मैं अपने दोस्तों से कहूंगी नाज़िया जी के लिए प्रे भी करें, आज उनकी तबीयत भी कुछ नासाज है, बुखार है, और दुआ करें कि वो जल्द से ठीक हो जाएं। और फिर भी इतनी बीमारी में इतनी एनर्जी से बोली, thank you so much और हम हमें एंटरटेन करने के लिए और अपनी कीमती राय हमारे साथ शेयर करने के लिए thank you so much Nazia ji, thank you.
Vande Mataram, Bharat माता की जय, जय जगन्नाथ, वालेकुम अस्सलाम।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और नाज़िया इलाही खान जी और Shaila Khan के बीच में ये ज़बरदस्त डिबेट और डिस्कशन आपको काफ़ी पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा कि Nazia Khan जी ने भारत में रह रहे फिलिस्तीनी सपोर्टर्स को, खासकर कश्मीरी प्रोटेस्टर्स को मुंह तोड़ जवाब दिया। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके चैनल पर डाल चुके हैं जिससे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था। तो अगर आपने वो नहीं देखा आप जाके उसे भी जरूर देखें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।